हम में से अधिकांश जन इस बात को समझ ही कहाँ पाते हैं, इस बात को महसूस ही कहाँ कर पाते हैं, इस बात पर विचार ही कहाँ कर पाते हैं और इस बात पर मंथन और चिंतन भी कहाँ कर पाते हैं कि आत्मज्ञान की प्राप्ति हमारे लिए कितना आवश्यक है, इतना आवश्यक है जिसके बारे में बखान करना मुश्किल है। यदि इसके द्वारा होते हुए लाभों की कोई लिमिट हो तो उन्हें आसानी से उल्लेखित किया जा सकता है, उनकी चर्चा की जा सकती है, उनकी लिस्ट तैयार की जा सकती है। परंतु जब अनंत लाभ हों तो ऐसे में उल्लेखित करना मुश्किल हो जाता है, उनकी लिस्ट बनाना कठिन हो जाता है। इतना कठिन है, इसे असंभव ही मान लिया जाए तो गलत नहीं होगा। आत्मज्ञान के निकलते हुए परिणाम, आत्मज्ञान से प्राप्त होते हुए लाभों की चर्चा करना सामान्य व्यक्ति की बस की बात ही नहीं है। आत्मज्ञान की उत्पत्ति से अगणित लाभ होते हैं और होंगे, अनंत लाभ होते हैं और होंगे, अतुलित लाभ होते हैं और होंगे। उन्हें तौला नहीं जा सकता, उन्हें आंका नहीं जा सकता। और यदि इतने लाभ होते हैं और होंगे तो फिर ऐसे कार्य को, ऐसी राह को, ऐसे क्षेत्र को चुन लेने में ही फायदा है, उसे अपने जीवन में उतार लेने में ही लाभ है, उसे अंगीकृत कर लेने में ही कल्याण है। यद्यपि कि अनेकों लोग इस राह पर पहुँच भी जाते हैं, आत्मज्ञान की प्राप्ति कर भी लेते हैं और अनेकों लोग नहीं भी कर पाते हैं।
जो लोग आत्मज्ञान की प्राप्ति के लाभों को पा जाते हैं, वे अपने जीवन को सुखी बना लेते हैं। उनका जीवन अद्भुत हो जाता है। उनका जीवन प्रसन्नता से, सुख से, आनंद और ब्रह्मानंद से भरपूर हो जाता है। आत्मज्ञान की प्राप्ति के बाद सर्वस्व प्राप्ति की अनुभूति होती है और जब सर्वस्व ही प्राप्त हो जाए, फिर कैसी आशाएँ और कैसी अभिलाषाएँ? फिर तो ऐसे में अंतर्मन को शांति ही शांति प्राप्त होती है। अंतर्मन में संतोष ही संतोष जगता है और ऐसी अनुभूति बड़े प्रयास के उपरांत प्राप्त होती है। बड़े प्रयास के बाद ऐसी स्थितियाँ मिलती ऐसी स्थितियाँ आने के बाद कुछ भी पाने की अभिलाषाएँ शेष नहीं रह जाती। यही वह क्षण होता है, यही वह स्थिति होती है जब व्यक्ति गुणों से, सकारात्मकताओं से, सद्गुणों से, सत्कर्मों से, सदराहों, सदचरित्रों से ओतप्रोत हो जाता है। ऐसे व्यक्ति का कल्याण ही कल्याण सुनिश्चित हो जाता है।